नमश्कार मैं सविता शर्मा सहिता जटपट कोकिंग में आपका स्वागत करती हूँ आईए आज अपन बनाते हैं राजस्ताने स्टाइल के अंदर धही वाली मंगोडी की सबजी मंगोडी की सबजी बनाने के मैंने लिया है नमग, स्वादमन साग, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी, हिंग एक चुटकी, बेसन लिया है मैंने एक चम्मच और ये प्याज को मैंने बारिक काट लिया और ये लिया मैंने कसूरी मेथी सूखी हुई और अद् नहीं, जब से पहले मैं मंगोडी को एक चम्मच तेल डालते हुए सेख लूँगी, भून लूँगी इनको, और दूसरी तरफ मैंने एक भगोने के अंदर पानी बोईल करने के लिए रखा है, मंगोडी सीखेगी तब तक हमारा पानी बोईल हो जाएगा, ये देखो मंगो अब धक दूँगी, धक करके इसको जब तक फूल नहीं जाए और गल नहीं जाए तब तक उबाल लूँगी, मैं धक के इसको रख दिया मैंने दो चार तीन चार मिंट के लिए, अब मैंने एक पैन के अंदर तेल लिया, उसमें मैं डाला है जीरा, हींग, साबुत लाल मिर प्याज जो मैंने बारी काट के रखे थे, थोड़े से प्याज, वन टेबल स्पून ही प्याज जाए और प्याज नरम होने तक मैं चलाओंगी, और फिर मैं अब धही के अंदर जो मैंने बेशन लिया था एक चमच, धही में एक चमच बेशन मिक्स करते हुए, अच्छे से लाते हुए, इसके अंदर डालूँगी, जही में बेशन मिलाने से क्या होता है, कि धही फटता नहीं है, वरना धही के फटने का डल रहता है, यह बेशन मिक्स हो गया धही में, अब मैं इसे, इसके अंदर मैरे मसाला भी पक्के तियार हो गया है, प्याज भी थोड़े से नरम हो गया है, अब लगातार चलाते होए, दही को डालूँगी, जब तक दही में एक उबाल नहीं आजाए, इसके में लगातार चलाती रहूँगी, अब ही बॉइल हो गया, इसके अंदर डाल दूँगी में, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, और यह डाल मंगोडी बॉइल होगी है, मंगोडियां काफी फूल भी गई है, अब आपन चेक कर लेते हैं, मंगोडियों को भी, देखों, एक मंगोडी लेकर कि मैंने रचल के देखाया इसको, जिस सारी अब गई है, मुझे सबजी में जितना रेशा चाहिए जोल चाहिए उस सबसी में पाने डालूँगी और एक्स्टा पानी मैंने हटा दिया था यह देखिया परफेक्ट है आप इसमें डाल दूँगी मैं नमक डाल मिक्स करने के बाद में इसको मैं दो से तीर मिनट के लिए लो फ्लेम के उपर ढख करके रख दूँगे यह काफी अच्छी और टेस्टी सब्जी बनके त्यार होती है आप लोग भी बनाएए खाईए और मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए यह सब्जी बनके त्यार होगे किती अच्छी से तरिया इसके उपर ज्यादा तेल की जरूत नहीं होती है इस वक्त आप चाहें तो इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हैं अब मैं इसे एक बॉल में निकाल करके और हरे धनिया से गानिश कर दोंगी बहुत ही अच्छी सब्जी बनी है यह इसमें डाल दिया मैंने हरा धनिया विदि आपको पसंद आती है तो आप में इस चैनल को लाइक करें और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखके बताएं धन्य बाद मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपिक के साथ